जय हिंद। इस वीडियो में हम नॉर्थ अमेरिका यानी उत्तरी अमेरिका के Physical Features के बारे में पढ़ेंगे और इसका फिजिकल मैप हम पूरी तरह स्टडी करेंगे। देखिए, पॉलिटिकल मैप तो हम लोग इससे प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं कि इसमें टोटल कितनी कंट्रीज़ हैं। तो इस वीडियो में हम लोग नॉर्थ अमेरिका के Physical Relief के बारे में डिस्कस करेंगे और, अ, द-, जानेंगे कि यहाँ का सबसे हाईएस्ट पॉइंट कौन सा है, सबसे लोवेस्ट या डीपेस्ट पॉइंट कौन सा है, इंपॉर्टेंट रेंज, इंपॉर्टेंट रिवर और इंपॉर्टेंट लेक के बारे में भी डिस्कस करेंगे। और हम लोग इस वीडियो में Isthmus और Strait के बीच में डिफरेंस भी जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, नॉर्थ अमेरिका का सबसे हाईएस्ट पॉइंट या सबसे हाईएस्ट पीक है माउंट मैकिनले, जो कि रॉकीज़ में सिचुएटेड है, रॉकी माउंटेन पे सिचुएटेड है और ये भी अलास्का रेंज में है। अच्छा, अलास्का क्या है? तो अलास्का है यूएसए का ही पार्ट, लेकिन वो यूएसए से सेपरेटेड है। इस मैप में हम लोग देख सकते हैं, ये देखिए, ये है यूएसए यानी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, जिसे अमेरिका बोला जाता है, और ये है अलास्का। ये है अमेरिका का ही पार्ट, लेकिन ये अमेरिका से थोड़ा अलग है और ये कनाडा के बगल में है, नॉर्थ वेस्ट में है, और यहीं पे माउंट मैकिनले रेंज है। तो ये तो हो गया हाईएस्ट पीक, हाईएस्ट पीक जो कि है mount McKinley, Rocky mountain range पे। अच्छा, नॉर्थ अमेरिका की सबसे बड़ी माउंटेन रेंज है रॉकी माउंटेन। जैसे हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, एशिया में हिमालय है और यूरोप में यूराल माउंटेन रेंज। उसी तरह रॉकी माउंटेन्स यहाँ की सबसे माउंट-, लंबी माउंटेन रेंज है। आप देखते हैं यहाँ का सबसे लोवेस्ट पॉइंट कौन सा है, ये आपको डेथ वैली दिख रही होगी, यानी मृत घाटी भी इसे बोलते हैं। ये सी लेवल से छियासी मीटर नीचे है, यानी इसकी हाइट सी लेवल से छियासी मीटर नीचे तक है। और ये एक घाटी है, यानी माउंटेन से नीचे हुए जो ऐसे होता है नहीं, माउंटेन के नीचे, उसे बोलते हैं घाटी। माउंटेन के फुट हिल्स को घाटी बोलते हैं। अब यहाँ का लार्जेस्ट आइलैंड तो ये आपको ग्रीनलैंड दिख रहा होगा। ग्रीनलैंड यहाँ का सबसे बड़ा आइलैंड यानी द्वीप है। अच्छा, ग्रीनलैंड, अ, पॉलिटिकली तो यूरोप का हिस्सा है, यानी ग्रीनलैंड का। ग्रीनलैंड का ये टेरिटरी डेनमार्क के कब्जे में है, लेकिन ये ज्योग्राफिकली ये नॉर्थ अमेरिका में ही लाई करता है, इसीलिए इसे हम लोग ज्योग्राफिकली तो ग्रीनलैंड, अ, अ, नॉर्थ अमेरिका में पढ़ते हैं, लेकिन पॉलिटिकली ये है डेनमार्क के कब्जे में। तो ग्रीनलैंड यहाँ का सबसे बड़ा आइलैंड है और ग्रीनलैंड नॉर्थ अमेरिका के ही नहीं, वर्ल्ड का सबसे बड़ा आइलैंड है। फिर आते हैं यहाँ की सबसे लंबी रिवर। ये देखिए, मिसिसिपी मिसौरी यहाँ की सबसे लंबी रिवर है, जो कि लगभग 6000 किलोमीटर में के एरिया में फ्लो करती है और ये गल्फ ऑफ मैक्सिको में गिर जाती है, जहाँ पे मिसिसिपी का डेल्टा भी बनता है। अच्छा, डेल्टा क्या होता है? तो डेल्टा नदियाँ ऊपर से जब बहती हुई आती हैं, फिर यहाँ पर एकदम लास्ट में कई भागों में डिवाइड हो जाती हैं, तो जो कई भागों में डिवाइड हो जाती हैं तो उसी को डेल्टा बोला जाता है, और वहीं पे वो अपना पानी इकट्ठा करती हैं। और फिर यहाँ की सबसे बड़ी लेक देखते हैं, जो कि है लेक सुपीरियर, और ये कि ये दुनिया की सबसे लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक भी है, यानी शुद्ध पानी का एरिया है यहाँ पर लेक सुपीरियर। और यहाँ पे फाइव इंपॉर्टेंट Lakes भी हैं, जिन्हें बोला जाता है ग्रेट Lakes, यानी दुनिया की महान झीलें यहीं पे हैं, पाँचों हैं, जो कि जो कि अमेरिका और कनाडा के बॉर्डर पे हैं। इन पाँचों Lakes में लेक सुपीरियर जो कि जहाँ की सबसे बड़ी है, lake Michigan, lake Huron, lake Erie और लेक ऑन्टारियो। और ऑन्टारियो पे ही नियाग्रा फॉल है, जो कि नॉर्थ अमेरिका का सबसे ऊँचा जलप्रपात या वाटरफॉल है। फिर देखते हैं कि नॉर्थ अमेरिका किस किस कॉन्टिनेंट से बाउंड्री शेयर करता है। तो देखिए, नॉर्थ में, नॉर्थ अमेरिका नॉर्थ में एशिया से सेपरेट होता है बेरिंग Strait से, और नॉर्थ अमेरिका नॉर्थ ईस्ट में सेपरेट होता है डेनमार्क चैनल, डेनमार्क Strait से, जो कि है आइसलैंड और ग्रीनलैंड के बीच, यानी डेनमार्क Strait North America को यूरोप से सेपरेट करती है। और यहाँ पर है Isthmus. अब Isthmus और Strait में भी डिफरेंस देखेंगे तो ये है Isthmus पनामा की, पनामा की Isthmus जो कि साउथ अमेरिका और नॉर्थ अमेरिका को सेपरेट करती है। अब पहले Isthmus और Strait में डिफरेंस जान लें। तो देखिए, ये Strait है, Strait पानी का वह सकरा हिस्सा होता है जो दो वाटर बॉडीज़ को जोड़ता है, यानी दो पानी को जोड़ता है और दो बाउंड लैंड बाउंड्री को अलग करता है। ये हो गई Strait. आप इधर भी देख सकते हैं बेरिंग Strait को। देखिए, पतला हिस्सा है ये पानी का, दो वाटर बॉडीज़ को कनेक्ट करता है और दो लैंड बाउंड्रीज को अलग करता है। एशिया और नॉर्थ अमेरिका को अलग कर रहा है और आर्कटिक ओशन और बेरिंग सी को जोड़ रही है बेरिंग Strait. ये हो गई Strait, इसे जल डमरू मध्य भी बोलते हैं। अब आते हैं Isthmus पे। तो ये देखिए, ये आपको Isthmus दिख रहा होगा। अब Isthmus उसे कहते हैं, ये लैंड बाउंड्री का सकरा हिस्सा है, यानी ये ये भूमि का सकरा हिस्सा है जो कि दो बड़ी लैंड भूमि को कनेक्ट करता है और दो वाटर बॉडीज़ को सेपरेट करता है। ये देखिए, यहाँ पर ये Isthmus है, ये कैरेबियन सी को और नीचे गल्फ ऑफ पनामा को सेपरेट करती है और ये नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका को जोड़ती है। तो I think Strait और Isthmus में आपको डिफरेंस पता चल गया होगा। Strait पानी ही है जो कि एक दूसरे पानी को जोड़ती है और Isthmus लैंड है जो एक दूसरे लैंड को जोड़ती है और पानी को सेपरेट करती है। और इसी तरह की एक और Isthmus का एग्जाम्पल है Isthmus ऑफ करा, जो कि थाईलैंड के पास है। बाकी Strait की तो बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। फिर हम लोग नॉर्थ अमेरिका की वाटर बॉडीज़ देखते हैं किस किस से टच होती है। तो देखिए, नॉर्थ में आर्कटिक ओशन से, और इधर नॉर्थ वेस्ट में बेरिंग सी है, और वेस्ट में तो पैसिफिक ओशन है पूरा, जो कि वर्ल्ड का सबसे बड़ा ओशन भी है। कनाडा में ये देखिए ऊपर ब्यूफोर्ट सी है, बेफिन बे है, लेब्राडोर सी है, हडसन बे है, हडसन की खाड़ी है, और इधर नॉर्थ अमेरिका के ईस्ट में है अटलांटिक ओशन, जो कि ऊपर वाले पार्ट को बोलते हैं नॉर्थ अटलांटिक ओशन। फिर इधर में है सरगासो सी। अच्छा, यहाँ पे एक बरमूडा ट्रायंगल है, आपने सुना होगा बरमूडा ट्रायंगल, जो कि काफ़ी मिस्टीरियस है।
फिर आती है गल्फ ऑफ मेक्सिको, मेक्सिको की खाड़ी, युकाटन चैनल। अच्छा, चैनल और स्ट्रेट में कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता। स्ट्रेट सकरा हिस्सा होता है पानी का और चैनल थोड़ा बड़ा हिस्सा होता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, देखिए, और दो वाटर बॉडीज़ का चैनल भी कनेक्ट कर रहा है। फिर है कैरेबियन सी और ये है गल्फ ऑफ कैलिफोर्निया। तो ये तो हो गई कुछ इंपॉर्टेंट वाटर बॉडीज़ जो कि बाहर से इसको घेरे हुए हैं। अब इसमें कुछ अंदर भी हैं, जैसे Lakes हो गई। यहाँ पर एक आपको लेक विनिपेग दिख रही होगी, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ग्रेट स्लेव लेक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ग्रेट बियर लेक काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ग्रेट Lakes के बारे में तो हम लोग पढ़ ही चुके हैं। अब हम लोग इसके लैंडफॉर्म के बारे में भी देख लें। एक ये है ब्रूक्स रेंज, माउंटेन रेंज है। ये देखिए अलास्का रेंज जो कि अलास्का में सिचुएटेड है। मैकेंजी माउंटेन जो कि रॉकी पर ही सिचुएटेड है और रॉकी माउंटेन तो है ही सबसे बड़ी। ये कोस्ट रेंज है, यानी पानी से सटा हुआ इलाका, तटीय इलाका। ये है सियरा नेवादा, ये है कैलिफोर्निया पेनिनसुला। अच्छा, पेनिनसुला क्या होता है? पेनिनसुला ऑलमोस्ट पानी से घिरा हुआ भाग होता है जो कि सिर्फ एक तरफ से लैंड से कनेक्टेड होता है, उसे बोलते हैं पेनिनसुला। ये देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं, इधर भी पानी से घिरा हुआ है, इधर भी पानी से घिरा हुआ है और नीचे भी पानी से घिरा हुआ है और सिर्फ एक तरफ से ये लैंड से कनेक्टेड है। और यहाँ पर आपको मोजावे डेजर्ट दिख रहा होगा। ये देखिए डेथ वैली हम लोग पहले पढ़ चुके हैं। ये ग्रेट बेसिन है, ये कोलंबिया का प्लेट्यू है, ये सोनारन प्लेटू है, यहाँ पर सियरा मैद्रे ऑक्सीडेंटल है, ये सियरा डेल स्योर है। ये सब छोटी-छोटी माउंटेन रेंजेस हैं। फिर आते हैं ऊपर ये ग्रेट प्लेन्स और ये कैनेडियन शील्ड जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है यहाँ पर North America में। ये है सेंट्रल प्लेन्स, ये है एपलेशियन माउंटेन। अच्छा, कनाडा वो कंट्री है जिसकी लार्जेस्ट कोस्टल बाउंड्री है, यानी इसका मैक्सिमम इलाका आप देख सकते हैं पानी से ही घिरा हुआ है, तो इसका मतलब इसकी सबसे बड़ी वाटर बॉडी बाउंड्री होगी, जिसे कोस्टलाइन बाउंड्री भी बोलते हैं। और North America में प्रेरीज घास के मैदान भी पाए जाते हैं। बाकी छोटे-छोटे बहुत सारे डिवीजन्स हैं तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट नहीं है, तो जो भी इम्पोर्टेंट था फिजिकल डिवीज़न में उसे हम लोग स्टडी कर चुके हैं। तो I hope ये वीडियो आपको थोड़ा बहुत समझ आया होगा, स्ट्रेट और Isthmus में डिफरेंस पता चला होगा, पेनिनसुला के बारे में पता चला होगा और ग्रेट Lakes के भी बारे में आपको पता चला होगा। तो इस वीडियो में इतना ही। पढ़ते रहें और रिवाइज़ करते रहें और वीडियो के देखने के लिए धन्यवाद।